गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम कारक पढ़ने वाले हैं। इसका चैप्टर नंबर है एट। तो बच्चों आ जाओ इधर। कार कारक की परिभाषा क्या होती है? संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य की क्रिया से जाना जाए उसे कारक कहते हैं। जैसे मोहन ने खाना खाया। मोहन क्या है? संज्ञा। खाया क्या है? क्रिया। तो क्या अर्थ हुआ? संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य की क्रिया से जाना जाए उसे कारक कहते हैं। क्लियर हुआ बच्चों? आगे कारकीय संबंधों को प्रकट करने वाले चिन्हों को कारकीय चिन्ह या परसर्ग कहते हैं। ये परसर्ग क्या होते हैं? विभक्ति चिन्ह ही होते हैं। जैसे ये दिए हैं बच्चों, ने, को, से, के, से, का, के, की, में, पर, हो, अरे आदि। ये सब देकर इसी को हम परसर्ग कहते हैं या फिर विभक्ति चिन्ह कहते हैं। ठीक है बच्चों, अब आ जाओ इधर नीचे। कारक कारक के भेद। कारक के मुख्य छह भेद होते हैं, परंतु संबंध तथा संबोधन को भी लगभग कारकों में कारकों में गिना जाता है, परंतु इसे कारक न कहकर उपकारक कहते हैं। तो कुल मिलाकर आठ कारक हो जाते हैं। तो बच्चों नीचे आ जाओ। कारक, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, संबोधन, ये सारे कारक के भेद हैं। ठीक है, ये भेद हैं कितने? One two three four five six seven eight. तो आगे इसके आगे क्या दिया है? प्रभाव। जैसे कर्ता क्या होता है? क्रिया को करने वाला कर्ता होता है। कर्म क्या है? जिस पर क्रिया का फल पड़े वो कर्म होता है। करण क्या है? वह साधन जिससे क्रिया संपन्न का मतलब पूरी होती है। संप्रदान जिसके हित के वास्ते क्रिया हो या जिसकी अशाई के लिए कोई काम किया जा रहा हो। अपादान जिससे अलग होने का भाव प्रकट हो। संबंध क्रिया के अतिरिक्त अन्य पदों से संबंध बताने वाला। अधिकरण क्रिया करने का काल या स्थान वो अधिकरण होता है। जिस संज्ञा को संबोध संबोधित किया जाए वो संबोधन कहलाता है। अब इनके लिए चिन्ह दिए गए हैं। कर्ता ने हमेशा कर्ता के साथ लगता है। को कर्म की निशानी है। करण की क्या निशानी है? से। फिर ये के, फिर अपादान से, फिर संबंध का की के, फिर अधिकरण में पर, फिर संबोधन ए, अरे आदि। तो बच्चों इस टेबल को आपने अच्छी तरह से लर्न करना है। बार बार कह रही हूँ, इसको लर्न करोगे तो आप अपने आप कारक आपको अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। अब नीचे आ जाओ। मुकेश ने किताब पढ़ी, राधा नाच रही है। कर्ता कारक क्या है? क्रिया को करने वाला कर्ता कहलाता है। इधर नीचे आ जाओ। कर्ता कारक का चिन्ह क्या है? ने है। इसका प्रयोग केवल भूतकाल में होता है। वर्तमान काल तथा भविष्य काल की क्रियाओं वाले वाक्यों में ने जो है परसर्ग ये विभक्ति का प्रयोग नहीं होता। जैसे बच्चों देखो नीचे, रमेश प्रतिदिन पढ़ता है, तो ये वाक्य वर्तमान काल में दिया है, पर रमेश करता है इसके साथ ने नहीं लगाया। क्यों नहीं लगाया? क्योंकि क्योंकि वर्तमान तथा भविष्य काल की क्रियाओं में वाक्यों में ने नहीं लगता। कहाँ नहीं लगाएंगे? जहाँ हमारा वाक्य भूतकाल में होगा। जैसे पीछे अभी मैंने बताया आपको, मुकेश ने किताब पढ़ी, तो ये वाक्य हमारा भूतकाल में है, तो इसलिए संज्ञा के साथ क्या लगा? ने। अब आ गई होगी आपको बच्चों समय। अब नीचे आ जाओ। कर्म कारक। शब्द के जिस रूप पर क्रिया का फल पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। और इसका परसर्ग क्या है? को। कभी कभी को विभक्ति का प्रयोग नहीं होता। जैसे नीचे आ जाओ, माँ ने खाना बनाया, इधर को ने ना लगाया बच्चों, इधर लगाया हुआ है राम ने रावण को मारा, तो इधर कर्म क्या है? खाना। इधर कर्म क्या है? रावण। पिताजी ने पत्र लिखा, पिताजी ने पत्र लिखा, राधा किताब पढ़ती है। तो इसमें एक और बच्चों आप याद कर सकते हो, जिसमें हमें अपने प्रश्नों का उत्तर मिले तो वो भी कर्म कारक है। जैसे पिताजी ने क्या लिखा, तो हमें उत्तर मिल रहा है पत्र लिखा। राधा क्या पढ़ती है? राधा किताब पढ़ती है। पत्र और किताब जो है वो कर्म कारक हैं। करण कारक क्या है? करण का अर्थ साधन है या माध्यम। संज्ञा या सर्वनाम के जिस भेद से क्रिया संपन्न होती है उसे करण कारक कहते हैं। इसका परसर्ग क्या है बच्चों? से या द्वारा। अब देखो इसके उदाहरण देखो इसका। राम ने कलम से पत्र लिखा। कैसे लिखा उसने? उसका काम कैसे खत्म हुआ? कलम से लिखा तो पत्र खत्म हुआ। कमला ने चाकू से सब्जी काटी। कैसे काटी सब्जी? चाकू से। तो ये क्या है? करण कारक हैं। आगे आ गया बच्चों संप्रदान कारक। ये क्या होता है? इसका अर्थ होता है देना या लेना। क्या होता है? देना या लेना। और इसका विभक्ति चिन्ह क्या है? के लिए। कभी कभार को परसर्ग भी लगाया जाता है। जैसे राष्ट्रपति ने अनाथों के लिए अनाथ आश्रम बनाए, तो ये किसी की भलाई के लिए काम किया। गरीबों को धन दे दो। थैले में पुस्तक है।
थैले में रोटियां, इधर क्या लग रहा है? में, में, पर और इधर पर। तो ये हमें संप्रदान कारक की ओर संकेत कर रहे हैं। अपादान कारक संज्ञा अथवा सर्वनाम का वह रूप जिसके द्वारा अलग होने, लगने, डरने, सीखने या तुलने का बोध है। तो सबसे बच्चों इसकी क्या निशानियाँ अपादान कारक की, जब कोई चीज़ किसी से अलग होती है तो विभक्ति चिन्ह जो है वो से लगता है। जैसे बाल्टी से पानी निकालो, अब देखो बाल्टी से पानी क्या हो रहा है, अलग हो रहा है। जैसे वृक्ष से पत्ता गिरा तो पत्ता किससे अलग हो रहा है, वृक्ष से अलग हो रहा है। तो ये शेष परसर जो है वो हमें अपादान कारक की ओर संकेत कर रहा है। संबंध कारक, जिस कारक से वस्तुओं के आपसी संबंध का बोध हो उन्हें संबंध कारक कहते हैं। और इसका विभक्ति चिन्ह क्या है बच्चों? का, के, की या रा, रे, री। तो ऐसे संबंध कारक, देखो नीचे रमेश का घर है का, सोनू किसका भाई है? अरुण का। का, का, के, की। तो ये क्या है? हमारे संबंध कारक की पहचान करवाते हैं। इधर से आ जाओ, अधिकरण कारक, संज्ञा के जिस रूप से क्रिया के आधार या सहारा का बोध हो वह अधिकरण कारक कहलाता है। इसका विभक्ति चिन्ह क्या है बच्चों? में, पर। मोहन घर में है, छत पर लड़के बैठे हैं। पर और में ये हमें अधिकरण कारक की पहचान करवाते हैं। संबोधन कार संबोधन कारक शब्दों का वह रूप जिसके द्वारा किसी को पुकारा जाए या संबोधित किया जाए उसे संबोधन संबोधन कारक कहते हैं। इसका विभक्ति चिन्ह है ए, अरे, ओ आदि। तो जैसे ओ, ओ किसके, किसको पुकार है? भाई साहब को। अरे किसको बुला रहा है? कोई व्यक्ति है, कोई लड़का है, किसी को वो बुला रहा है। ओ अरे या ओ हे, हे भगवान, है ना, वो क्या है? हे भगवान। तो ये ओ ए अरे शब्द जो हैं ये हमें संबोधन कारक की ओर संकेत कर रहे हैं। तो बच्चों फिर पीछे आ जाओ, टेबल पे आ जाओ, आगे आप। इसमें आपने क्या करना है, कर्ता, कर्ता की डेफिनेशन आप ये भी दे सकते हो। आप इस, इसको आपने पूरा लर्न करना है। ये पूरा करोगे तो आपको अच्छी तरह से कारक की समझ आ जाएगी। तो आपने इसको लर्न कैसे करना है, ये देखो मेरी फिंगर्स, है ना। ये कितनी फिंगर्स हैं? ये मेरी एट, आठ फिंगर्स हैं। तो आठ फिंगर्स के नाम आप इनके भेदों के नाम रख लो। जैसे इधर ऐसे लर्न करना, कर्ता ने, ये क्या हो गया, चिन्ह भी आ गया और कारक का नाम भी आ गया। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का की संबंध का की के अधिकरण में पर संबोधन ए, हे, अरे आदि। फिर से देखो एक बार, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का की के अधिकरण में पर संबोधन हे, अरे आदि। तो आपने इसको ऐसे लर्न करना है ताकि पेपरों में अगर आएगा तो आप फिंगर से इसको फटाफट इसकी पहचान कर लोगे। तो इसी के साथ बच्चों धन्यवाद।